नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। तारीख है दोस्तों आज 13 सितंबर 2021 और 14 सितंबर 2021 के लिए NIFTY के फार्मा, मेटल, आईटी और साथ ही FINANCIAL STOCKS की एनालिसिस लेकर आपके सामने हाजिर हूँ। जैसा कि कल मैंने मेटल इंडेक्स के बारे में क्या बोला था, देखिए मेटल इंडेक्स के बारे में मैंने एक ही बात बोला था कि ये अगर अंठावन सौ के ऊपर निकल जाएगा तो आपको तेज मूवमेंट दिखने को मिलेगा, जिसके वजह से आपको मैक्सिमम मेटल स्टॉक में मूवमेंट दिखेगा। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं साफ सुथरा कि मेटल इंडेक्स में मूवमेंट आ गया। और इसके अलावा मैंने एपीएल अपोलो में भी कहा था कि भाई प्रॉफिट बुक कर लीजिए, ये बात मैंने बोला था कि नहीं बोला था कि मेरा 1845 का टारगेट था वो तो डन हो गया, अब आप प्रॉफिट बुक करिए ना, आप बैठे क्या है। तो अब हम इसमें कोई भी काम नहीं करेंगे। एपीएल अपोलो में कब करेंगे, जब यह 1910 रुपये के ऊपर स्टार्ट करेगा Trading, तब हम 1960 रुपये, 1960 से 2000 के लिए पोजीशन बना सकते हैं। इन केस अगर ये 1830 के नीचे गिरता है तो सेल करके 1800 का पोजीशन इंट्राडे में लिया जा सकता है। अडानी इंटरप्राइज, देखिए ये ब्रेकआउट के पैटर्न को क्रिएट कर रहा है। ये जो पैटर्न है ये ब्रेकआउट पैटर्न कहते हैं इसको, ये एक तरह का ब्रेकआउट पैटर्न। ये जब फोड़ेगा 1560 के ऊपर, कितना के ऊपर, 1560 के ऊपर, आप ध्यान रखें 1560 के ऊपर निकलेगा तो आपको ये 1600 तक के टारगेट आराम से दिखा देगा अडानी इंटरप्राइजेज। इसके अलावा अडानी इंटरप्राइजेज के अलावा बात करें तो कोल इंडिया, देखिए 155 वाला टारगेट डन हो गया, हुआ ना, डन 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 डन। मैंने जितने बात कहा कि 148 के बाद जो इसका लेवल निकलेगा वो 152, 155 तक के लेवल आएंगे। तो इसने आज का हाई 156 के आसपास का लगाया। तो कोल इंडिया के सारे टारगेट यहाँ से जितने भी लेवल मैंने बना के दिए कोल इंडिया में, सारे टारगेट आपको डन करके कोल इंडिया ने दिखा दिया। हर एक लेवल पे इसने एक अच्छा मूवमेंट दिखा। अब क्या करना चाहिए कोल इंडिया में, नेक्स्ट मूवमेंट क्या होना चाहिए, तो नेक्स्ट मूवमेंट है कि भैया आप प्रॉफिट बुक कर लो, सीधी सीधी सी बात है। हालांकि एक टारगेट अभी भी पेंडिंग है कोल इंडिया में, तो आप 70% क्वांटिटी बुक करिए, 70% क्वांटिटी बुक करिए और रेस्ट 30% क्वांटिटी का 165 के टारगेट का वेट कर सकते हैं कोल इंडिया में। हिंडाल्को की बात करें, हिंडाल्को भी आज न्यूज़ के वजह से मूवमेंट में रहा और ऊपर जाके एक हैंगिंग मैन पैटर्न बना के फंस गया है। अब ये हैंगिंग मैन जब 480 से 82 के ऊपर ट्रेड करेगा तो 490 तक का टारगेट देगा। इन केस 472 से 73 नीचे की तरफ गिरता है तो सेल करेंगे, 465 तक का इंट्राडे टारगेट दिखा सकता है। हिंदुस्तान जिंक की बात करें तो 335 का टारगेट डन हो गया ना, 325 के बाद मैंने 335 के टारगेट बोले थे, वो टारगेट भी डन हो गया। अगर आपने देखा हो वीडियो तो टारगेट डन हो गया। अब नेक्स्ट फिर क्या, तो नेक्स्ट यही है भैया कि अभी तो लेवल आया है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है और पार्टी कहाँ लेके जाएगा इसको, 345 तक लेके जाएगा। आप देखेंगे तो यहाँ से एक इसने राउंडिंग बॉटम पैटर्न को क्रिएट किया हुआ। इस राउंडिंग पैटर्न का अगर ये ब्रेकआउट करता है तो फिर नेक्स्ट टारगेट जो हमें मिलेंगे वो तीन सौ पैंतालीस रुपये के आसपास का मिलेगा। अगर ये 340 के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट करता है तो 345 तक के नेक्स्ट टारगेट मिल जाएंगे। जेएसडब्ल्यू स्टील की बात करें, अब ये रेडी हो चुका है। आज का हाई है 700 और मैंने आपको क्या बोला है कि 700 के ऊपर निकलना स्टार्ट करे आप सीधे पोजीशन बनाइए। ये 700 का हाई लगाया, निकला नहीं है, हाई लगाया है ना, 700 के ऊपर निकलेगा इंट्राडे में 710 720 तक के टारगेट बहुत फास्ट करके आपको दिखाएगा जेएसडब्ल्यू स्टील। तो नज़र रखिए जेएसडब्ल्यू स्टील पे मूवमेंट अब दे सकता है। इसके अलावा जिंदल स्टील की तरफ बात करें तो ये 400, 400 के ऊपर पॉजिटिव है, नेक्स्ट टारगेट चार सौ दस रुपये का बनेगा। मोइल की बात करें, अच्छा आप लोगों ने जो मैंने कल भी कहा था कि अगर तीस सितंबर तक एंजल ब्रोकिंग में मेरे लिंक से अकाउंट ओपन कराते हैं तो आपको एक इंट्राडे स्ट्रेटेजी फ्री दी जाएगी। तो जिन जिन लोगों ने ओपन नहीं कराया, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा एंजल ब्रोकिंग का, गणेश चतुर्थी स्पेशल ऑफर है वो। लिंक ओपन करने के बाद आप जो भी फॉर्म फिलअप करेंगे अकाउंट ओपन होगा, आपको यूज़र आईडी पासवर्ड मिलेगा, एक, एक क्लाइंट आईडी मिलेगा। देन तीस सितंबर के बाद आपको एक इंट्राडे स्ट्रेटेजी दे दी जाएगी मेरे तरफ से आपके ईमेल पर। तो इस अवसर अवसर का अगर लाभ उठाना चाहे तो ज़रूर उठाएं। मोइल की बात करें, एक सौ बहत्तर के ऊपर नया पोजीशन क्रिएट करेंगे, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं। एक सौ बहत्तर के ऊपर निकलेगा मोइल, एक सौ पचहत्तर से अठहत्तर तक का टारगेट दिखाएगा। फिलहाल अभी अवॉइड करके चल सकते हैं। एनएमडीसी बॉक्स के ऊपर, उसके पहले नहीं, 160, 160 के ऊपर अगर ये निकल गया एनएमडीसी तो सामने 160 के ऊपर निकलने के बाद 165 के टारगेट के लिए आप रेडी हो जाइए, तुरंत से दे देगा। नेशनल एल्यूमिनियम की बात करें, ढाई परसेंट की तेजी, और आप देखेंगे कि एक सौ दो रुपये का दो दिन कंटिन्यू सेम प्राइस का हाई लगा है। तो मेरे ख्याल से आप नज़र रखें, 102 से 3 के ऊपर निकलने के बाद 105 से 107 तक का टारगेट आपको नेशनल एल्यूमिनियम आपको दिखा सकता है। रत्नामणि मेटल्स तो मूवमेंट में है, बाईस सौ के ऊपर क्लोजिंग करने के बाद ये आपको नए टारगेट बाईस सौ पचास तक का दिखा सकता है। सेल यानी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया एक सौ पच्चीस के ऊपर निकलेगा तो एक सौ तीस तक के टारगेट देगा। टाटा स्टील सवा परसेंट की तेजी रही, तेजी में चौदह सौ अस्सी पचासी ये सब रेंज है, अगर इस रेंज के ऊपर निकलता है तो आपको पंद्रह सौ तक के टारगेट, पंद्रह सौ पच्चीस के टारगेट दोबारा से मिल सकता है। वेदांता बने रहिए, वेदांता में तीन सौ बीस के टारगेट के लिए डजेंट मैटर, कोई टेंशन नहीं, तीन सौ दस के ऊपर निकलेगा, इंट्राडे टारगेट तीन सौ पंद्रह से तीन सौ बीस का दिखा सकता है। Welspun Corp risky trader position बना सकते हैं क्योंकि ये एक ऑलरेडी पोजीशन में है, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं। नया टारगेट एक सौ बत्तीस के आसपास, एक सौ तीस के आसपास मिल सकता है वेलस्पन कॉर्प में। एक स्टॉक आप मैं बार बार मिस कर जाता हूँ जिसका नाम है हिंद कॉपर। तो हिंद कॉपर नाम का ये स्टॉक आपके सामने लगा है, इसको भी याद रखिए एक सौ पच्चीस के ऊपर मैंने बताया हुआ, एक सौ पच्चीस के ऊपर निकलेगा, एक सौ तीस से पैंतीस तक के टारगेट बहुत ही आराम से मिल जाएगा आपको हिंद कॉपर में।
तो वेलस्पन कॉर्प में भी बने रह सकते हैं। अब मेटल के तो काम हो गया, अब चलेंगे हम लोग किसके तरफ, फार्मा की तरफ। अब फार्मा में सबसे पहले हम लोग फार्मा इंडेक्स को देखने की कोशिश करें तो फार्मा इंडेक्स में मूवमेंट खास तो नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ चुनिंदा स्टॉक्स में मूवमेंट देखने को मिला है। अगर ये कल फार्मा का इंडेक्स वापस से अगर ब्रेक करता है 14,400 के लेवल को, तो एक और तेज़ी आपको फार्मा इंडेक्स में देखने को बन सकता है। और उसके बाद तो अरबिंदो फार्मा पे आप नज़र रखें। अरबिंदो फार्मा ब्रेकआउट के लिए पूरी तरह से तैयार कर रहा है अपने आप को, मेंटली प्रिपेयर कर रहा है 745 के ऊपर। 745 के ऊपर निकलेगा 760 तक के टारगेट अरबिंदो फार्मा में देखने को मिलेगा। इसके अलावा अगर बात करें तीन सौ पचपन छप्पन के ऊपर बायोकॉन अगर निकलता है, इंट्राडे टारगेट 360, उससे ज़्यादा फिलहाल चांसेस नहीं है। और कैडिला हेल्थ केयर इस रेंज को ब्रेक नहीं कर रहा है, इस रेंज के ऊपर हमें पोजीशन लेना है पाँच सौ बासठ से तिरसठ के ऊपर 570 के टारगेट के लिए। सिप्ला 920 के ऊपर जब तक बना हुआ है टेंशन नहीं लेना है। फिलहाल स्टॉप लॉस आप ऊपर कर लीजिए नौ सौ चालीस रुपये का। और अगर सिप्ला ब्रेकआउट करता है 955 से छप्पन रुपये के लेवल को, इस ट्रेंड लाइन के रेजिस्टेंस को, तो एक अच्छा लेवल आप अपसाइड में दिख सकता है। अगर 960 के ऊपर क्लोजिंग कर दे तो और माशाल्लाह बहुत अच्छी बात हो जाएगा, 980 तक का टारगेट आपको दिखा सकता है। डिवीज लैब, देखिए टेक्निकली अगर आप चार्ट देखते हैं तो मैंने आपको एरो लगा दिया था कल ही, कल ही मैंने संडे को एरो लगा दिया था कि यहाँ से ये अब मूव करके ऊपर जाएगा। तो आज क्या लग रहा है, सिचुएशन नहीं बनाया उसने, ऐसा बनाया यस और नो? क्या आज इसने पॉजिटिव मूवमेंट करके आपको नहीं दिखाया, क्या मेरी एनालिसिस गलत हो गई? तो आप कहेंगे नहीं, बिल्कुल सही एनालिसिस हुआ है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इसमें कल देखिए इक्यावन सौ के ऊपर निकल जाएगा ना डिविजन, तो बावन सौ तक के टारगेट आपको आराम से एक ही दिन में दिखा देगा, नज़र रखिएगा। डॉक्टर रेड्डी सारे कॉल तो इसमें डन हो गए। और आज भी मैंने इंट्राडे में काफ़ी कॉल दिए और शॉर्ट टर्म कॉल भी बहुत सारे आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर और अपने mobile application R K trading mobile application पर दिया। अगर नहीं डाउनलोड किया तो कर लीजिए भाई, रोज़ रोज़ बोलता हूँ, वहाँ पर short term call, positional call सारे मिलते हैं, इंट्राडे कॉल भी मिलते हैं। डॉक्टर रेड्डी में नया ब्रेकआउट मिलेगा चार हज़ार नौ सौ पचास के ऊपर, चार हज़ार नौ सौ पचास के ऊपर पाँच हज़ार और पाँच हज़ार पचास के टारगेट के लिए। ग्लेनमार्क फार्मा की बात करें तो ग्लेनमार्क फार्मा थोड़ी सी कमजोरी सुस्ती दिखा रहा है। अब देखिए क्या करना है ग्लेनमार्क फार्मा में, पोजीशन हमें बनाना है, लेकिन कब, 530 के पास। 530 के ऊपर निकल जाए तो, और रिस्की ट्रेडर कहाँ बनाएंगे, अगर ये 510 पर मिलता है तब रिस्की ट्रेडर यहाँ पे भी पोजीशन बना सकते हैं, लेकिन अगर ये 530 के ऊपर बनता है तब तो पोजीशन बनेगा ही बनेगा, don't worry, tension ही नहीं लेना उसमें। फिर 550 के टारगेट बनेंगे। लुपिन अच्छा खासा है, मूवमेंट में है, 1000 का रेजिस्टेंस जोन, 1000 को ब्रेक करेगा, 1040 तक के टारगेट की तरफ भागेगा। पीईएल पिरामल, देखिए पिरामल में 2650 के ऊपर निकलने के बाद एक मूवमेंट करे, हालांकि 2600 के ऊपर भी निकलता है तो ठीक है, 2650 के टारगेट मिल जाएंगे और 2550 के नीचे गिरने पे 2500 का टारगेट। टोरेंट सॉरी स्ट्राइड्स फार्मा की बात करें, स्ट्राइड्स फार्मा 620 के ऊपर जब तक ब्रेकआउट नहीं करे कोई पोजीशन आप स्ट्राइड्स फार्मा के ऊपर बनाने की गलती बिल्कुल भी ना करें। सन फार्मा अच्छा है, ट्रेंड लाइन के पास सपोर्ट ले रहा और मेरे ख्याल से आपको सन फार्मा पे पोजीशन बनाना चाहिए, कोशिश करना चाहिए। अगर आप स्विंग Trading लवर हैं तो आपको पोजीशन बनाने की यहाँ पे दरकार है, ज़रूरत भी है। सन फार्मा एक अच्छा क्या कहते हैं स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेके बाउंस करने की कोशिश करता हुआ दिखाई दे रहा है अपने ट्रेंड लाइन के सपोर्ट से। अगर ऊपर सात सौ पचासी को ब्रेक करता है, सात सौ नब्बे, पंचानवे और आठ सौ का टारगेट इंट्राडे में दिखा सकता है सन फार्मा। सन फार्मा बाद टोरेंट फार्मा की बात करें, इकतीस सौ पचास के ऊपर निकलेगा, हालांकि इकतीस सौ के ऊपर अभी ठीक है, लेकिन इकतीस सौ ऊपर, इकतीस सौ पचास के ऊपर निकलेगा तो बत्तीस सौ के टारगेट बनेंगे। वोकट फार्मा दिन फिरेगा, दिन लौटेगा, और वो सिग्नल है, दिन लौटेगा 425 के ऊपर 440 के टारगेट के लिए। नोवार्टिस की बात करें, कॉस्ट टू कॉस्ट की राह आठ सौ पचहत्तर का रेजिस्टेंस जोन है, आठ सौ पचहत्तर के ऊपर निकलेगा नौ सौ तक के टारगेट दिखाएगा। ग्रेनुल्स इंडिया कोई पोजिशन नहीं अभी फिलहाल नहीं बनाना है। डॉक्टर लाल पैथलेब तो अच्छा खासा है ऊपर में, और बयालीस सौ के ऊपर निकलते हैं साथ डॉक्टर लाल पैथलेब बयालीस सौ पचास और तैंतालीस सौ के लिए आपको रेडी हो जाएगा। एस्ट्राजेनिका की बात करें, एस्ट्राजेनिका में भी कोई पोजीशन नहीं बना, ये वापस इस बॉक्स के अंदर में आने की कोशिश कर रहा है, वापस इस बॉक्स के ऊपर निकलेगा इकतीस सौ पचपन से साठ के ऊपर, तब पोजीशन बनेगा बत्तीस सौ, बत्तीस सौ पच्चीस के टारगेट के लिए। तो ये है दोस्तों NIFTY के मेटल के बाद फार्मा स्टॉक्स का व्यू। चलेंगे IT stock की तरफ, तो IT का इंडेक्स पहले देखेंगे हम लोग, और IT का इंडेक्स क्या बता रहा है, बढ़िया है, पॉजिटिव है, कोई दिक्कत नहीं। तीन हज़ार पैंतीस हज़ार तीन सौ के ऊपर निकलेगा और भी अच्छा मूवमेंट बनेगा, पैंतीस हज़ार छः सौ सात सौ तक जा सकता है। उसके अलावा अगर ऐसा होता है तो बिरला सॉफ्ट पे आपको ज़रूर रख, नज़र रखना चाहिए। मुझे लग रहा है बिरला सॉफ्ट इस तरह से ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेके यहाँ से गया है, तो सेम कंडीशन वो अब यहाँ से भी अप्लाई करने की कोशिश कर सकता है, यहाँ से अब ऊपर में जाने की कोशिश करेगा। तो अगर बिरला सॉफ्ट चार सौ पंद्रह के ऊपर निकलता है तो इंट्राडे टारगेट चार सौ बीस और चार सौ बीस के ऊपर निकल गया तो चार सौ तीस तक के टारगेट देखने को बनेंगे। S C L technology intraday call दिया था, टारगेट डन हो गया था, आप चेक कर सकते हैं जाके टेलीग्राम चैनल पे भी। ऊपर की साइड में देखिए एक रेजिस्टेंस जोन है, इसको बारह सौ पंद्रह रुपये के आसपास का, वो ब्रेकआउट आएगा तो बारह सौ पच्चीस से चालीस तक के टारगेट आपको दिखा देगा एच सी एल टेक। इन्फोसिस काफ़ी अच्छे लेवल पे सस्टेन कर रहा है इन्फोसिस, सत्रह सौ के ऊपर निकलते के साथ नया टारगेट सत्रह सौ बीस का, इंट्राडे सत्रह सौ चालीस तक के भी बन सकते हैं। टाटा इलेक्सी ऑल टाइम हाई फिर से लगा दिया है, पाँच हज़ार बहत्तर का हाई लगाया, अभी कुछ नहीं करेंगे। पाँच हज़ार पचहत्तर के ऊपर निकलेगा तो इक्यावन सौ, इक्यावन सौ पचास के टारगेट के लिए बाय करेंगे। चार हज़ार के ऊपर तो हालांकि ये टारगेट जो है नेक्स्ट चार हज़ार का होगा माइंड में। मैंने अड़तीस सौ के ऊपर भी आप लोगों को बोला था कि उनचालीस सौ, उनचालीस सौ पचास के लिए पोजीशन बनाएंगे, लेकिन वो दोनों टारगेट डन हो गए। अब जो नया टारगेट खुला है वो है चार हज़ार का, तो चार हज़ार के टारगेट का वेट कर सकते हैं माइंड में। विप्रो की बात करें तो विप्रो ठीक ठाक है, 680 के ऊपर निकलेगा, पचासी से 90 तक का टारगेट आपको दिखाएगा। टेक महिंद्रा थोड़ा सस्टेन कर रहा है, एक रेंज बना लिया टेक महिंद्रा ने एक्चुअली, वो रेंज है हमारे पास नीचे 1400 का मान लीजिए आप, और ऊपर की तरफ रेंज चौदह सौ साठ सत्तर रुपये का। इस रेंज के बीच में जब तक रहेगा कोई पोजिशन नहीं बनेगा। 1440 और 50 के ऊपर अगर निकलता है तो आप एक बार 1470 से 80 के टारगेट के लिए पोजीशन बना सकते हैं। टीसीएस भी नया ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है, अगर टीसीएस कल 3850 के ऊपर निकलता है तो आपको 3880 तक के टारगेट देखने को बनेंगे। कोफोर्ज ऊपर जाने के लिए 5230 के रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करेगा तो तिरपन सौ का टारगेट देगा। नौकरी इन्फोएज थोड़ा सस्टेन कर रहा है, नीचे आने की कोशिश कर रहा है, पैंसठ सौ पचास के नीचे कमजोर हो जाएगा। आपको टारगेट नीचे की साइड में जो देखने को मिलेगा वो पैंसठ सौ का। ऊपर अगर ये ब्रेक करता है छियासठ सौ पचास को, छियासठ सौ अस्सी को, तो सड़सठ सौ के टारगेट, अड़सठ सौ तक के टारगेट दिखा सकता है। एलटीआई की बात करें, बिल्कुल हायर जोन पे एलटीआई खड़ा हो चुका है, बहुत ही शानदार तरीके से। पचपन सौ दस के ऊपर निकलेगा, छप्पन सौ के टारगेट। एम्फासिस तीन हज़ार का लेवल हो चुका है, अब एम्फासिस तीन हज़ार पच्चीस के ऊपर निकलेगा, इकतीस सौ का टारगेट। जस्ट डायल एक ही रेंज में फंस गया, कोई दिक्कत नहीं। एक हज़ार के ऊपर निकलेगा, एक हज़ार बीस का टारगेट। हैप्पीएस्ट माइंडसेट पंद्रह सौ के ऊपर निकलेगा, पंद्रह सौ बीस और पंद्रह सौ चालीस तक के टारगेट देखने को मिलेंगे। तो अब चलेंगे, देखिए मैक्सिमम स्टॉक के एनालिसिस तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ, बाकी फिफ्टी हैवीवेट स्टॉक के एनालिसिस मैं बाजार हाट पे डाल देता हूँ, जो दूसरा चैनल है वहाँ पे भी आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे NIFTY फार्मा हो गया, मेटल हो गया, आईटी हो गया। अब चलेंगे फाइनेंशियल स्टॉक की तरफ। तो बजाज फिनसर्व से स्टार्ट करेंगे। बजाज फिनसर्व में मैंने क्या बोला था कि भाई अगर ये ऊपर की साइड में ब्रेकआउट कर देता है सत्रह हज़ार के ऊपर तो सत्रह हज़ार पाँच सौ तक के टारगेट बजाज फिनसर्व में आपको देखने को मिलेंगे। तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। कल ये जैसे ही सत्रह हज़ार को ब्रेक करे, सत्रह हज़ार पाँच सौ तक के टारगेट आने में देर जरा सा भी नहीं लगाएगा, इसको ध्यान में रख के चलिएगा बजाज फिनसर्व को। इसके अलावा हम बजाज फाइनेंस की बात करें, चौहत्तर सौ पैंतालीस के आसपास ट्रेड कर रहा है। ऊपर के जोन अगर पचहत्तर सौ को ब्रेक करता है तो छिहत्तर सौ और सतहत्तर सौ के टारगेट दिखा सकता है। चोला फाइनेंस हवाई जहाज़ बना हुआ है, ये जब से इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर गया हवाई जहाज़ बना हुआ है, और ये अभी हवाई जहाज़ और भी रह सकता है। अगर ये छः सौ के ऊपर निकलता है तो छः सौ बीस तक के टारगेट बनेगा। आईबुल हाउसिंग फाइनेंस थोड़ा निगेटिव व्यू है मेरा इसमें। दो सौ रिस्की ट्रेडर दो सौ चालीस के ऊपर पोजीशन बनाए, दो सौ पचास से साठ के लिए, बाकी सेफ ट्रेडर छोड़ दें। और एल एन टी फाइनेंस ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, छियासी के ऊपर निकलेगा, अठासी और नब्बे तक के टारगेट, नाइन्टी टू के ऊपर क्लोज कर देगा तो नाइन्टी सिक्स के target. L I C housing finance target done करने की तैयारी तो पहले ही कर लिया, चार सौ बीस वाला टारगेट तो हो ही गया था चार सौ के बाद। अब जो पोजीशन बनेगा वो चार सौ तीस के ऊपर बनेगा, चार सौ चालीस से पचास के टारगेट के लिए। एम एन एम फाइनेंस देखिए वन सेवेंटी टू वाला काम हो गया, अब हमें क्लोजिंग चाहिए वन सेवेंटी फाइव के ऊपर, अगर इसके ऊपर क्लोज करता है तो वन एटी, वन एटी फाइव का टारगेट। मन्नापुरम फाइनेंस की बात करें तो ये कोई Trading स्टॉक नहीं है, I repeat, ये कोई Trading स्टॉक नहीं है, आप इसको हमेशा इन्वेस्टमेंट पर्पज से देख के चलिए। तो अगर लंबा व्यू रखते हैं तो इसमें बाय ऑन डिप का रणनीति स्ट्रेटेजी अपना के चल सकते हैं। मुथूट कैप तीन सौ, मुथूट कैप चार सौ बीस है ना, हाँ बिल्कुल मैं मुथूट कैप पे लगाऊँ, इसके चार्ट कहाँ गए, चलिए मुथूट कैप के चार्ट नहीं आ रहे तो, लेकिन मैं बता दूं वो 420 के ऊपर जब निकलेगा तब पोजीशन बनाइएगा। मुथूट फाइनेंस में आप देखें तो शानदार तरीके से मैं देख रहा हूं इसके चार्ट, तो बिल्कुल एक ट्रेंड लाइन के अंदर में फंस के चल रहा है और इसी ट्रेंड लाइन का अपर जोन पे अगर ये पहुंचता है, ब्रेकआउट करता है 1565 को, तो 1600 तक के टारगेट दिखा देगा मुथूट फाइनेंस। एस आर ट्रांसफिन अब जो टारगेट खुलेगा वो 1380 के ऊपर खुलेगा, 1400 1420 के टारगेट के लिए। तो दोस्तों ये था NIFTY के PHARMA-IT-METAL, IT और उसके बाद FINANCIAL STOCKS के एनालिसिस। पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।